हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Trading Gyan with super trader Lakshya series के 3rd वीडियो में, जहां पे मैं बात करने वाला हूं कि किस तरीके से आप टॉप और बॉटम को आइडेंटिफाई कर सकते हैं मार्केट में। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और बहुत सारे लोग इसको जानना चाहते हैं कि किस तरीके से आप टॉप और बॉटम को एंटिसिपेट कर सकते हो। कोई ये नहीं कह सकता कि 100% टॉप या बॉटम यहीं पे है, लेकिन उसको परखने का एक तरीका है, एक जानने का तरीका है प्राइस एक्शन वाइज, और एक इंडिकेटर भी लगा के दिखाऊंगा कि किस तरीके से वो थोड़ा सा आपकी हेल्प कर सकता है। बाकी काफी सारी चीजें प्राइस पे ही डिपेंड करती हैं, तो प्राइस को किस तरीके से रीड करना है इन चीजों के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले टॉप या बॉटम जब भी आप बात करते हैं तो उसमें इंपॉर्टेंट होता है कि कौन से टाइम फ्रेम पे आप बात कर रहे हैं। क्या आप ट्रेडर हो, क्या आप intraday ट्रेड करना चाहते हो, या फिर आप एक पोजिशनल ट्रेड मतलब 4 से 5 दिन 6 दिन का ट्रेडिंग लेना चाहते हो, या फिर आप एक इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो कि यार काफी ये स्टॉक गिर चुका है या काफी उठ चुका है, क्या यहाँ से एक डिप आ सकता है। तो वो सारी चीजें आपके टाइम फ्रेम पे और आपके किस तरीके की अप्रोच है, मतलब आप ट्रेड कर रहे हो या आप इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर एक आप swing खेल रहे हो, एक, एक हफ्ते 10 दिन के 7 टू 10 डेज के एक ट्रेड ले रहे हो, पोजिशनल ट्रेड जिसमें आप कुछ पैसा कमाना चाहते हो, तो आपका first of all view clear होना चाहिए। उसके बाद फिर आपको टाइम फ्रेम रिशफल करना आना चाहिए। तो पहली चीज है टॉप क्या होता है, जब भी आपका कोई स्टॉक है या इंडेक्स है वो जा रहा है ऊपर और आप देख रहे हैं लगातार वो कोशिश कर रहा है ऊपर जाने की लेकिन नहीं जा पा रहा है, और फिर एक समय बाद आप देखते हैं एक मेजर ट्रेंड लाइन बनती है, उसको वो ब्रेक करता है, फिर धीरे धीरे एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है। तो जब डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है तब हम कहते हैं कि ये टॉप बना, लेकिन टॉप जब तक में डाउन ट्रेंड स्टार्ट नहीं होता तब तक हम नहीं कह पाते कि ये टॉप बन चुका है, ठीक है। और टॉप बना भी है तो टेम्पररी टॉप है, एक बड़ा फॉल आ सकता है, ये चीजें हम नहीं कह सकते, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि इस एरिया के बाद एक करेक्शन आ सकता है। जब वो करेक्शन की साइज कितनी बड़ी होगी, छोटा होगा, intraday होगा, 2 दिन का होगा, तब हम कह सकते हैं कि ये जो टॉप है ये इंटरमीडिएट टॉप है या फिर ये ओवरऑल एक मेजर टॉप बना है। वो सारी चीजें फिर हम मेजर पर्सपेक्टिव में बड़े टाइम फ्रेम में देखते हैं। इसी तरीके से जब बॉटम की हम बात करते हैं तो जब मान लो कोई स्टॉक रिसेंटली में गिर रहा था, काफी दिन से गिर रहा था, लेकिन अब वो गिरना बंद हो चुका है, एक बेस बना रहा है, और वो बेस बनाने के बाद एक आपको एक नया आ, कह सकते हो आपकी हायर लो बना रहा है, हायर हाई बना रहा है, तो फिर हम कहते हैं कि ये बॉटम है। अब किस टाइम फ्रेम में आप इसको ऑब्जर्व कर रहे हो उसके बेस पे आपका डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे आप ट्रेड करना चाहते हो क्या। अगर 15 मिनट टाइम फ्रेम लगाओगे तो आप नहीं कह सकते कि ये एक बॉटम है, आप कह सकते हो आज के लिए ये एक बॉटम है, आज के लिए। अगर आप बोल रहे हो 1 आवर टाइम फ्रेम लगा रहा हूं तो बोल सकते हो अगले 2-3 दिन के लिए हो सकता है ये एक बॉटम हो। अगर आप डेली टाइम फ्रेम लगा सकते हो तो बोल सकते हो कि यार अगले 1 वीक के लिए this could be a bottom. इसी तरीके से जब आप वीकली टाइम फ्रेम लगा रहे हो तो हो सकता है कि this could be a weekly bottom, जहां से आपको एक अच्छा swing over a period of 10-15 days 1 month मिल सकता है। तो टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है जब भी हम टॉप या बॉटम की बात करते हैं। तो पहली चीज ये आपको यहाँ पे क्लियर कर लेनी है कि आप का टाइम फ्रेम क्या होने वाला है और उसी बेस पे आपका ये सारा जो टॉप और बॉटम का डिस्कशन है वो चलता है। तो पहली चीज आई होप ये पॉइंट आपका क्लियर है। अब इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पे कि किस तरीके से कुछ स्टॉक्स या कुछ चीजों के बारे में जो आपको थोड़ा आइडिया दे दे। सबसे पहले यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने लिया है, टॉप और बॉटम का मैंने आपको बता दिया। अब इसको आइडेंटिफाई करने के कुछ तरीके होते हैं, क्या क्या आपको आना चाहिए। पहली चीज है आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको मैं ब्रीफली यहाँ पे कवर करूंगा। तो जब भी आप ट्रेंड लाइन की बात करते हैं तो ट्रेंड लाइन में क्या आपको देखना है, जब भी एक से ज्यादा, ठीक है, एक से ज्यादा पॉइंट को आप कनेक्ट करते हो तो यहाँ पे first point second point connect किया आपने तो दो पॉइंट कनेक्ट होने के बाद आपको ये लाइन बनी। जैसे ही उसको आप एक्सटेंड करते हो नीचे या ऊपर की तरफ, ठीक है, और अगर वहां पे तीसरा पॉइंट कनेक्ट होता है तो अब हम कह सकते हैं this is a reliable trend line. आप देख रहे हो यहाँ पे कि लगातार Reliance का स्टॉक है एक पॉइंट पे सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, लगातार ले रहा है। और अगर आप बोलोगे कि ये लाइन पीछे जाती है तो यहाँ पे कुछ हमको रेफरेंस मिलता है। यहाँ पे आप देखेंगे जो सपोर्ट है वो पहले रेजिस्टेंस लाइन की तरह काम करता था, यहाँ पे यही ऑलमोस्ट आप कह सकते हो, देखिए हंड्रेड परसेंट सब कुछ मैच नहीं होगा, लेकिन एट्टी नाइनटी परसेंट आपको एक रेफरेंस पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है कि जो एरिया पहले रेजिस्टेंस की तरह काम करता था, ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस था, अभी वो सपोर्ट की तरह काम करता जा रहा है, ठीक है। अब राइट नाउ क्या होने वाला है, क्योंकि हम तो ये नहीं बात करना चाहते कि यार हमें स्टडी नहीं करनी, हमें जानना है कि आगे क्या हो सकता है। तो जब हम कह रहे हैं कि यार ट्रेंड लाइन जो हम देख रहे हैं डेली टाइम फ्रेम है ये बाय द वे, तो जब हम एक मीडियम पर्सपेक्टिव से अगले वन वीक टू वीक के पर्सपेक्टिव से सोचते हैं तो daily time frame is a good time frame. तो यहाँ पे हम देखेंगे कि चलो ये तो लगातार एक एरिया से सपोर्ट ले रहा है, अब अगले कुछ दिनों में क्या हो सकता है उसके लिए जब हम ध्यान देते हैं तो यहाँ पे हमको मिलता है कि यहाँ पे कुछ दो पॉइंट आप मिलाए, तीसरा पॉइंट मिला, चौथा पॉइंट पे राइट नाउ हम हैं, तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन और बन रही है जो कि रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है। यहाँ पे आपको जो ये पैटर्न बनेगा आप देखोगे ये ट्रायंगुलर काइंड ऑफ पैटर्न बन रहा है, जहां पे आप देख सकते हैं कि जो लोज हैं वो भी ऊपर जा रहे हैं लेकिन हाईज हैं वो भी नीचे आ रहे हैं। तो इस तरीके के जब भी पैटर्न बने तो आप सोचो कि अभी कंसोलिडेशन चल रहा है और कंसोलिडेशन इस ट्रायंगल के अंदर और चल सकता है। तो मेरा यहाँ पे पॉइंट ये होगा क्लियरली कि अगर आप इस पूरे डिस्कशन को यहाँ पे देखें जो भी हम बात कर रहे हैं, तो आप देखेंगे यहाँ पे कि ये पॉइंट से हम वापस से एक बार नीचे आके इस सपोर्ट लाइन तक आ सकते हैं। तो अगर कोई बोले कि यार मुझे Reliance में क्या हो सकता है आगे चल के, तो एक और डिप आ सकता है यहाँ तक, लेकिन जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं कि वो डिप आए। लेकिन अगर इस एरिया को हमने ब्रेक कर दिया तो पहले तो हम इस एरिया को हिट करेंगे, ये जो पीछे वाला रेजिस्टेंस बना हुआ था, और इसको ब्रेक करते ही हम वापस से बहुत तेजी से इस हाई की तरफ जाएंगे। तो दोनों चीज के लिए तैयार रहना है। कोई लोग, कई लोग बोलते हैं ना कि यार स्टॉप लॉस कहाँ पे होना चाहिए, तो ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ट्रेंड लाइन की थोड़ी ऊपर आपका स्टॉप लॉस होगा, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ से रिजेक्शन भी आ सकता है, क्योंकि इससे पहले भी बड़े शार्प बाउंसेज आए लेकिन सारे सेल ऑफ हो गए। तो यहाँ पे एक कंसोलिडेशन चल रहा है काफी आ, समय से, और वो कंसोलिडेशन कंटिन्यू रह सकता है। और जब ये ट्रायंगल कहीं खत्म होने वाला होगा तब हो सकता है हम एक ब्रेकआउट लें या ब्रेकडाउन दें।
तो थोड़ी कई बार क्या, कई लोग क्या सोचते हैं ना, मार्केट फिर एक तरफ जा रहा है जाता ही जाएगा, ऐसा कभी नहीं होता। इसीलिए trend line is a very important study. और यहाँ पे आप देखेंगे टॉप और bottom short term medium term में फाइंड करने में बहुत हेल्प करता है। तो पहली चीज तो आपको ये ध्यान देनी है कि राइट नाउ क्या मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दे सकता है, दे सकता है। तो जो ये ट्रेंड लाइन थी इसके पास हम यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएँगे, जो ये ट्रेंड लाइन है इसके पास थोड़ी सी ऊपर इसके स्टॉप लॉस लगाएँगे, क्योंकि हो सकता स्टॉप लॉस लगाएँगे मतलब नहीं है सिस्टम में लगा के बैठेंगे, लेकिन इसके ऊपर हम ऑब्जर्व करेंगे कि अगर इस लाइन पे रिजेक्शन आया, रिजेक्शन के लिए क्या है, एक बहुत इजी कैंडल है, आप देख सकते हैं, ये काफी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आपको इसका कलर, ये कैंडल आपको दिखेगा, ठीक है। अब ये हैमर है लेकिन इनवर्स है, तो इस टाइप का कैंडल मिल सकता है। हो सकता है आपको एक डोजी बन जाए, ठीक है, ऐसा। तो कई तरह के कैंडल बनेंगे, लेकिन हर कैंडल में अपर साइड में काफी सारी सेलिंग आपको दिखेगी intraday में, और वो अपर विक जो होता है वो दिखाता है कि बाउंस हुआ और हाई लेवल पे लोग बेच रहे हैं, बाउंस हुआ लोग हाई लेवल पे बेच रहे हैं, और ये जो हाई है वो धीरे धीरे नीचे जाता जाएगा, और ये छोटे टाइम फ्रेम में ये सारा खेल होगा, और फिर आपको समझ में आएगा कि ये तो हाई पे कोई बेच रहा है, एग्जिट कर रहा है, फिर वहाँ से ये नीचे गिरने लगेगा और इस एरिया तक आएगा। तो इस तरीके से आपको बिहेवियर 15 मिनट टाइम फ्रेम में धीरे धीरे ओवर ए पीरियड ऑफ एक दो घंटे में आपको ये price action दिखेगा, और जब ये price action दिखे तो आप समझ जाओ कि हाई लेवल पे बाउंस हो रहा है, लेकिन सेलिंग आ रही है, कोई ना कोई यहाँ पे निकल रहा है, ये ट्रेंड लाइन काम कर सकती है, इसलिए ये इंटरमीडिएट टॉप हो सकता है और यहाँ से हम डिप देख सकते हैं। इसको प्ले करने का तरीका हो सकता है कि आप यहाँ पे थोड़ी ऊपर का, थोड़ा आउट ऑफ मनी आप कॉल सेल कर सकते हो और फ्यूचर में शॉर्ट कर सकते हो, क्योंकि इन दो चीजों में टाइम का टेंशन नहीं रहता। हो सकता है आज गिरे, कल गिरे, परसों गिरे, दो तीन दिन का टाइम भी ले लेगा तो प्रीमियम डिके होगा। फ्यूचर में अगर वहीं पे रहता है तो आपका लॉस नहीं होगा, लेकिन अगर आप ऑप्शन बाय करोगे तो यहाँ पे आपका लॉस हो सकता है। और एक बार ये गिरना शुरू हो जाए तो आप ऑप्शन बाय करो, क्योंकि फिर मोमेंटम पकड़ेगा और नीचे की लाइन तक आएगा, तो आपको एक मोमेंटम में हमेशा ऑप्शन बाय करना है। तो ये दो चीजें I think बहुत क्लियर है यहाँ पे। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने Reliance का लिया, I hope आपको ये वाला पॉइंट क्लियर है। अब यहाँ पे मैंने एक और इंडिकेटर यूज किया है जो है आरएसआई। अब आरएसआई मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं यूज किया क्योंकि जस्ट लगाना था कोई इंडिकेटर, इसलिए मैंने यूज किया है क्योंकि आरएसआई का भी काफी सिग्निफिकेंस है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, ये राइट now जो मैं आपको दिखा रहा हूँ चार्ट, ये है बैंक निफ्टी का चार्ट। अगर आप यहाँ पे बैंक निफ्टी में देखेंगे तो ये जो ट्रेंड लाइन है आपकी, ठीक है, आप देख सकते हैं, हमने इसको यहाँ पे ब्रीच किया और ब्रीच करने के बाद हमने एक अच्छी रैली दी और वापस से हम नीचे आए, फिर हमने एक रैली दी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि लगातार आरएसआई नीचे जा रहा है, लेकिन मार्केट ने क्या किया, यहाँ से एक नया हाई बनाया, ये पॉइंट से एक नया हाई बनाया, लेकिन आरएसआई ने नया हाई नहीं बनाया। अब हमने यहाँ से फिर से उस हाई को टेस्ट किया, लेकिन आरएसआई लगातार नीचे जा रहा है। तो ये दिखा रहा है कि इवन if rally अच्छी है, स्ट्रांग है, दिख रही है, लेकिन जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इस रैली की है वो इतनी अच्छी नहीं है। और आरएसआई बहुत ही रिलायबल इंडिकेटर है, अगर आपने इसको फॉलो किया over a period of years, आपको पता है कि ये कहीं ना कहीं आपको झटका देगा। अब कई लोग बोलेंगे टॉप फॉर्मेशन क्या यहाँ पे हो सकता है, बहुत हाई चांस है हो सकता है, क्योंकि डबल टॉप एक पैटर्न है, आपको पता हो, डबल टॉप यहाँ पे बन सकता है एम शेप में।
पॉसिबल है। कई बार कई लोग बोलते हैं कि यहाँ पे मार्केट गिरा, उठा गिरा, उठा, ये बोलते हैं डबल बॉटम बन गया। तो जब डबल बॉटम बन सकता है तो डबल टॉप भी बन सकता है। लेकिन ये कब कंफर्म होगा? जब यहाँ का एक क्लस्टर है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे एक क्लस्टर बन रहा है, ठीक है। ये क्लस्टर अभी तक ब्रीच नहीं हुआ। ये एक बार क्लस्टर ब्रीच हो गया तो फिर आप नीचे की तरफ स्विफ्ट मूव देखोगे। तो ये कंसोलिडेशन फेज चल रहा है, हमेशा होता है, कहीं भी आप देखेंगे जब उठना होगा तो यहाँ पे आपको क्लस्टर दिखेगा, यहाँ पे आपको थोड़ा क्लस्टर दिखेगा, यहाँ पे गिरना था तो भी क्लस्टर दिखा। आप देख सकते हैं ये एक बहुत वाइड रेंज में हुआ है काम। तो हमेशा आप देखेंगे क्लस्टर बनता है, उस क्लस्टर का ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन के बाद आपका मार्केट एक अच्छा ट्रेंड पकड़ता है। जब वो ट्रेंड पकड़ता है तो बड़ी ही तेज मूव आते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं भी आप देखिए बहुत तेज मूव आते हैं, ब्रेकडाउन बहुत तेज होता है। यहाँ पे एक क्लस्टर था, ठीक है, ये तो आपका एक कह सकते हो कि ट्रैपिंग फेक ब्रेकआउट था, ये फोमो वाला था, मेल्टअप। फिर उसके बाद इस एरिया में क्लस्टर था, जैसे ये ब्रीच हो फिर आप देखिए रुका नहीं। तो क्लस्टर ब्रेक होते हैं। तो मेरा कहना है ये है कि डबल टॉप डबल बॉटम, तो ये जैसे डबल टॉप का एग्जांपल है, ये डबल बॉटम का एग्जांपल है। कई बार ट्रिपल टॉप ट्रिपल बॉटम बनते हैं, लेकिन जब डबल टॉप बन रहा है तो डाइवर्जेंस एक साइन होता है। जब डबल बॉटम बनता है तो डाइवर्जेंस आप देख सकते हैं आरएसआई ने नया लो नहीं बनाया जबकि मार्केट ने यहाँ पे नया लो बनाया। ये दिखाता है कि यहाँ पे पॉजिटिव डाइवर्जेंस इमर्ज हो रहे थे। तो इस तरीके की चीजें भी आपको ध्यान देनी है जो कि हेल्प करती है। इसलिए मैंने आरएसआई लगाया था क्योंकि आरएसआई में आपको डाइवर्जेंसेस बहुत अच्छे दिख जाते हैं, छोटे टाइम फ्रेम में, बड़े टाइम फ्रेम में। और कई लोग जानना चाहेंगे कि इन्वेस्ट करना है तो कौन सा टाइम फ्रेम लगाएं, ठीक है। तो ट्रेडिंग के लिए देखिए आपको intraday ट्रेड करना है तो आवरली, अगर आपको दो तीन दिन चार दिन का टाइम फ्रेम लेके चलना है तो आपको डेली टाइम फ्रेम लगाना पड़ेगा, क्योंकि आपको रिस्क नहीं लेना है कि हो सकता है एक फेक ब्रेकआउट, क्योंकि आवरली में कई बार होता है। लेकिन अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको टाइम फ्रेम जो है वो वीकली रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप वीकली टाइम फ्रेम लगाइए, जैसे अभी यहाँ पे मैंने Reliance की बात की थी, तो Reliance में आप जाइए, वीकली टाइम फ्रेम लगाइए। अब जब आप वीकली टाइम फ्रेम लगाएंगे तो आप क्या देखेंगे यहाँ पे कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लस्टर यहाँ पे बन रहा है हर बार, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लस्टर बन रहा है। ये आरएसआई नया लो नहीं बना रहा, मतलब आरएसआई ज्यादा तेजी से हाई नहीं बना रहा है, जबकि आपका मार्केट लगातार यहाँ पे लोज ऊपर जा रहे हैं। तो ये दिखा रहा है कि लगातार यहाँ पे मार्केट को ऊपर पुश किया गया, लेकिन आरएसआई अभी भी वो स्ट्रेंथ नहीं दिखा रहा है। इसीलिए मैंने कहा कि अभी यहाँ कंसोलिडेशन चलेगा और उसके बाद जब आरएसआई में आपको एक रियल ब्रेकआउट दिखेगा, ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, यहाँ पे ब्रेकआउट दिखेगा, तब आप देखेंगे कि Reliance भी बहुत तेजी से ब्रेकआउट करेगा। इसको आप वॉच आउट वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, क्योंकि किस तरीके से ऑब्जर्व करेंगे उससे आपका यहाँ पे नॉलेज बढ़ेगा। और वीकली टाइम फ्रेम में मेरा कहना है कि जब भी वीकली टाइम फ्रेम में थर्टी एरिया में आए तो इट्स ए पक्का बाय, मतलब कह सकते हैं कि हमेशा ये कहा ही जाता है कि बाय ही है। और अगर आपका यहाँ पे सेवेंटी के ऊपर निकलने लगता है तो वो एरिया आपका एग्जिट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए, अभी तो बहुत दिन से नहीं आया, यहाँ पे देख लीजिए, हमेशा आप देख लीजिए फॉल ही मिला है आपको। तो आरएसआई अगर वीकली टाइम फ्रेम में लगाएँगे और 70 75 के ऊपर आप निकलने लगे और आप 30 के आसपास आते आते एंट्री करने लगे तो आप हमेशा एक over a period of year एक अच्छा swing पकड़ सकते हैं जो आपको डिसेंट प्रॉफिट दे सकता है। तो ये हो गया टॉप और बॉटम कैसे पकड़ें Stock Market में। आई होप ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। हमारा चैनल है Super Trader Lakshya, उसको भी सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, वहां पे बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। Espresso के यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। Thank you very much guys, see you soon.
Securities market में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। स्कीम से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।